नमस्कार, जय माता दी। यदि आपने नवरात्रों के नौ दिन अखंड ज्योत जलाई है ताकि देवी माँ प्रसन्न हो जाएँ, लेकिन आपकी यदि अखंड ज्योति बुझ जाए तो फिर आपको क्या करना चाहिए? चलिए मैं बताती हूँ। यदि अखंड ज्योत बुझ जाए और खंडित ना हो तो दोबारा इसे जला देना चाहिए। एक ज्योति बुझ जाने से देवी माँ अपने भक्तों का कभी अहित नहीं करती हैं। हमें किसी भी प्रकार के अंधविश्वास में नहीं पड़ना चाहिए। जो लोग सनातन धर्म से संबंध रखते हैं, उन्हें इस बात का बखूबी ज्ञान है कि प्रत्येक तरह के धार्मिक कार्य में दीपक जलाना अति आवश्यक होता है। खास तौर पर अखंड ज्योति जलाने की परंपरा हमारे सनातन धर्म में प्राचीन समय से चली आ रही है। इसलिए वर्तमान समय में जब भी कोई व्यक्ति अपने घर में किसी तरह का कोई धार्मिक अनुष्ठान करवाता है, पूजा पाठ करवाता है तो वो अपने घर में अखंड ज्योति को प्रज्वलित अवश्य करता है। परंतु क्या आप जानते हैं कि अखंड ज्योति को प्रज्वलित करने का धार्मिक कारण क्या है और इसे प्रज्वलित करने से किस तरह के लाभ प्राप्त होते हैं? आज हम आपको इसी बारे में जानकारी देने वाले हैं कि आखिर अखंड ज्योति का महत्व क्या है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि शारदीय नवरात्रि प्रारंभ हो चुकी है। नवरात्रि के पहले दिन से लोग अपने घरों में अखंड ज्योति को प्रज्वलित करते हैं, परंतु उनमें से बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिन्हें इसकी प्रज्वलित करने का कारण नहीं पता है। धार्मिक ग्रंथों की माने तो पूजा चाहे किसी भी प्रकार की हो, उसमें दीपक को बहुत खास महत्व प्रदान है। असल में दीपक दो प्रकार से प्रज्वलित किए जाते हैं। पहला कर्म दीपक, जिसे तब तक जलाना रखना, जलाए रखना आवश्यक होता है जब तक व्यक्ति किसी देवी या देवता की पूजा करता है, तथा दूसरा अखंड दीप या अखंड ज्योति। इस दीपक को पूरे पर्व के दौरान जला कर रखना आवश्यक होता है। उदाहरण के तौर पर अगर कोई व्यक्ति अपने घर पर रामायण का पाठ करवाता है और अखंड ज्योत प्रज्वलित करता है तो उसे इस बात का खास ख्याल रखना होता है कि अखंड ज्योत इतने दिन तक चलती रहे जितने दिन तक रामायण का पाठ चलता रहे। अब बात करें नवरात्रों में अखंड ज्योति के महत्व की, इसका पूछना इस दौरान काफ़ी शुभ माना जाता है। कहते हैं कि इस प्रकार अखंड ज्योति का जलते रहना व्यक्ति के आर्थिक प्राप्ति का सूचक होता है, मगर इस दौरान दीपक को किस तरह से रखना चाहिए, दीपक की बाती कैसे होनी चाहिए, इन बातों का ख्याल रखना भी अति आवश्यक होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार दीपक का ताप दीपक से चार अंगुल चारों ओर अनुभव होना चाहिए, मतलब कि आपके दीपक से चार अंगुल दीपक की लौ दिखनी चाहिए, क्योंकि यह दीपक भाग्य उदय का सूचक होता है।
माना जाता है कि जिस दीपक की लौ सोने के समान रंग वाली होती है, वह दीपक मानव जीवन में धन की वर्षा करवाता है एवं व्यवसाय में भी तरक्की प्राप्त करवाता है। कुछ लोग निरंतर एक वर्ष तक अखंड ज्योति भी प्रज्वलित करते हैं। बता दें, एक वर्ष तक निरंतर अखंड ज्योति को जलाकर रखने से जीवन में खुशियों की बौछार हो जाती है, क्योंकि ऐसा दीपक घर में से वास्तु दोष, क्लेश, तनाव, गरीबी, दरिद्रता, बीमारी आदि तमाम प्रकार की समस्याओं को हमेशा के लिए दूर कर देता है। परंतु अगर यह दीपक किसी कारणवश या स्वयं बुझ जाए तो इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। दीपक में बार बार बत्ती नहीं बदलनी चाहिए। कुछ लोग दीपक से दूसरे दीपक को जलाते हैं, ऐसा करना भी अशुभ माना जाता है। रूप में वृद्धि होती है। घर में होने वाले मांगलिक कार्यों में कई तरह की बाधाएँ होने लगती हैं। इस प्रकार का ख्याल रखें कि अखंड ज्योति की घी डालने का काम या फिर उसमें किसी भी तरह का बदलाव केवल उसी समय करना चाहिए जिसने अखंड ज्योति का संकल्प लिया हो और उसी को करना चाहिए। यह काम किसी अन्य व्यक्ति से नहीं करवाना चाहिए। अखंड कहा जाता है कि नवरात्रों में माँ के सामने अखंड ज्योति जलाने से घर में हमेशा माँ की कृपा बनी रहती है। इससे घर के लोगों के स्वास्थ्य में भी बेहतरी आती है। साथ ही साथ घर में घी और कपूर की महक से व्यक्ति का स्वास्थ्य और नर्वस सिस्टम अच्छा रहता है। नवरात्रों में माँ की अखंड ज्योति जलाने से घर में कभी भी अनाप शनाप चीज़ों का साया नहीं पड़ता है। इसके साथ साथ घर के सदस्यों के दिमाग में से नकारात्मक सोचों का प्रभाव कम होता है तथा उनका मन अधिकतर शांत रहता है। दीपक की महक से परिवार के लोगों में प्रेम का वातावरण पैदा होता है।